दोसो क्लैश एड़ा कैस्ट्रेल पेपर यूग हतम हो चुका है और यह कहना पड़ेंगा के डेपली ने इस पेपर यूग को आसम बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी और बात करें रोमारेस वसी डू मैकेंटार के मैच की तो अगर आप मेरी वीडियोस को रेगिलर क्लैश एड़ा का मैच तो बहुत ही अच्छा था लेकिन मैच के एंड में जब सोलो सिकावा ने रोमारेस की हेल्प करी तो यह किलियर हो गया के डेवली के रोमारेस को लेकर बहुत ही बड़े प्लैन से जिसे सुनकर यकिनन आप खुश तो जरूर होंगे बस उस खुश दोस्तो अगेन में रोमारेस वासी डूमेकंटर के मैच की तारीव करना चाहूंगा एंट हैंस तो WWE उन्हों ने इस मैच को हमारी एक्सपेक्टेशन के लेवल का डिलीवर किया बड लास्ट में WWE ने जो सोलो सिकावा वाला इंगल प्लाइन किया उसे लेकर काफी कन्फूजन क्रियेट हो चुका है आप कई रैसलिंग फैंस इस मूव को ऐसा कंसिडर कर रहा है कि सोलो सिकावा ब्लाइन के न्यू मेंबर होने वाले एंट WWE में उन्हें अच्छा पूश देने के लिए WWE ने सोलो सिकावा को रोमारेस के साथ जोड दिया है बट गाइस अभी जितना ही एंगल सिंपल दिख रहा है एक्चल में यह उतना ही कॉम्पिलिकेटेट है एंट जो तेरी सामने आ रहे हैं के सोलो सिकावा बस उसोस की तरह रोमारेस की मदद करेंगे यह कुछ अत्तक गलत है अब क्यों सोलो सिकावा को डबलेमी ने रोमारेस के साथ इतने शांदार वे में एड किया इस बारे में डिसकस करने से बहले बिग शाट आट टू हैदर अली एंड आलिया जहा एंड आलिया जहा बुरो आइंड डास्टाइन दा प्रॉब्लम एंड मैं आपसे वीडियोस को रिअपलोड करने की जो फ्रिक्वेंसी उसे बहुत अत्तक कम कर दूँगा एंड आयम सारी और साथी बिग शाट आट टू यू एंड मेरे दूसरे वीवर जिने वीडियो में फिचर होना है तो अब चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पे कमेंट करू एंड चलिए जानते हैं सोलो सिकावो को ब्लेड लाइन में जॉइन करने का अखिर क्या प्लैन है सो गाइस अगर आप मेरी वीडियो को रेगुलर देखते होंगे तो आपको पता होंगा के मैं आज़री हजार बार कैच चुक हो कि इस साल की रसल मेनिया में दर रॉक आने वाले आप देखो कुछ मैनों पास सोलो सिकावो को बचाने के लिए दर रॉक उनका रिटम करेंगी आप गाइस हैनो मैं बहुत ही ज़्यादा चली सिस्टोड लाइन पे वीडियो बना रहा हूँ लेकिन अगर अभी के सिनेरियो को देखे तो बहुत ही हाई चांसेस है कि यही प्लैंस हो क्योंकि यह बात तो सबको पता है कि रोमरेस वसी सोलो सिकावा का मैच रसल मेनिया में नहीं हो सकता हाँ रोमरेस वसी दा रॉक का मैच ज़रूर हो सकता है एन दा रॉक भी इस मैच के लिए रेडी है सो ओप करते मैंने जैसे इस्टोय लैन को पिडिट की है डेफली भी इससे ऐसे एक्सिक्यूट करे क्योंकि बिलीब मी इस इस्टोय लैन में बहुत ही ज्यादा मजा आएंगा आपके अभी मेरी तरह रॉक वसी इस रोमर रेस के मैच के लिए एक्साइड़ेट हो यह आपको रोमर वसी सोलो सिखाओ का मैच देखना है कमेंट करके ज़रूर बताना सो बस आज की वीडियो ही तक थी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना और अगर आप पहली बार रेसलिंग टोक इंदी पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन को भी दबा देना जिससे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सो सी यू गाइस इन माइन नेक्स वीडियो